आक्रूती जोईने मनुष्यनी ओलक, चहेरो आंतरिक स्थितीनु दर्पन छे, मनुष्य पोताना दैनिक जीवन मांग जेकला लोकोना संपर्क मां आवे छे, तेमनी आक्रूती जोईने तेमना विशे घनोखरो अंदाज लगावी ले छे के तेमना बैकी कोन केवा प्रकार्म व्यक्ति छे, तेनो स्वबाव, चालच लगत अने चरित्र केवांग छे, आ अंदाज घने अंशे साचो पड़े छे, जो के कोई-कोई समय आंकने आंजी नाखे तेवी बनावर्ती दगोपन देवा मां आवे छे, परन्तु मोटे भागे मुखा कृतिनु रूप जोईने जानी शकाए छे, के आ व्यक्ति केवी माटिनी बनेली छे, मनुष्योंने ओलखवानी कड़ा मांग जे जेतलो प्रविन होए छे, तेना दंधा मांग तेकला वदू प्रमान मांग चोकसाई धरावे छे, जेवो मानस होई तेनी पासे थी तेवी अपेक्षा राखवानों मली जाई, तो छेतराई जवानों भय ओचो रहे छे, तेम जल आभकारी सगवडों सहेलाई थी प्राप्त थाई जती होई छे, भणा प्राचीन समय थी आ विद्या मांग संशोधन थाई रहियूं छे, अनेक वैग्यानी को ए आ दिशा मांग घनी शोत करी छे, अने डूप की लगाववाथी जे रत्नों तेमने प्राप्त थयांग छे, तेमने सामान्य जनता सामे प्रकट कर्यांग छे, महा भारत, वेगपुरान, कादंबरी वगेरे जुना ग्रंथो द्वारा ए जानवा मल्यूं छे के आ विद्याती भारतवासियो आधिकालती परिचित छे, व तीनी साथे राज्या विशेक थवानु स्पष्ट थाई छे, मारा वाल पातला एकसर्खा अने काड़ा छे, ब्रमरो खूली, जांगो रुनवाटी रहीत अने गोल, दांट जोडायेला दाडमनी कलियो जेवा, नख गोल अने लिसा, विक्सिक मोटांस्तन, रुनवाटी को अने रंग उजळो छे, आथी पंडितोय मने शूब लक्षणो वाली सवभाग्य शाली कही छे, आथी श्रीरामजीना नहोवाथी आ बदी, निशानियो मित्या थाई जशे, आ कथन उपर्थी जनाई छे के त्रेतायु मां आक्रुती विज्नानुम्ज्नान स्त्रियोने प प्रचार थयो, इसुनांग बस सो पचास वर्ष पूर्वे टॉलेमीना दरबार मांग मेलांपस नामनो एक विद्वान रहेतो हतो, जेने आ विशय पर एक सारो ब्रंथ लक्यो हतो, आधुनिक समय मांग यूरोप अने अमेरिकाना वैग्न्यानिको लोही तथा परसेवा न टिपानना रासायनिक प्रूथकरन परती मनुष्यना स्वभावने चरित्र संबंदी घणूं रहस्यो ध्वाटन करवा मांग सफल थया छे, शेरो वगेरे विद्वानो एतो नवेसर्ति आ संबंदी उंडूं संशोधन करिने पोताना अनुभवो प्रकाशित करिया छे, आ आक्रूती जोईने मानसनी ओलखान करवानी विद्या हवे एटली बदी सर्वांग संपुर्ण थती जाए छे, के लोकोनो आंतरिक परिचय थोडिक शनोमां मेर्वी लेवानू आश्चर्य जनक रिते सरल अने शक्य थवाल आगियू छे, कुदर ते आ विद्यानू मनुष्य कोई विजी व्यक्ती उपर नजर करिने हंदाज लगावे छे, के व्यक्ती विश्वास करवा लायक छे, के ये ना थी दूर रहेवूं जोईये। भले तमे जानता नथी के आ विद्यानू तमने जनान छे के नहीं, परन्तु कुदरतना नियेमों मुझब मनुष्य ने जे मानसिक शक्तियों मलेली छे ते पईकी मनुष्य ने ओलखवानी विद्यापण ने छे, आ सहज जनान इस्टिक दरेकना भागे आवियूं छे, जो अने एना आधारे घणी वास्तविक माहिती मेलवी शकाई छे, हवे आपने ए विशे पर विचार करिशूं के के वी रिते आकृती जोईने विजानी ओलखान करी शकाई छे, तमे गोई पन व्यक्तिना चहेरानी बनावट उपर, आंखोमांथी प्रकट थता भाव पर, पह मारा मनमांग एक प्रकारनी धारना बंधाय छे, आ रिते वी जी व्यक्ति पर द्रुष्टि पात करो अने ए चित्र अंगे धारना बांधो, आ बंने धारनाओनी सर्खामनी करी जुओ के कयां कयां लक्षणों थी कया कया संस्कार बन्या छे, तुल्नात्मक रिक्ति आम अन जानकारी जाते जमेलवी शक्षो तथा अनुभववद शे, आ पुस्तक मां जनाववामां आवियूं छे के कोई बे, प्राणी सर्खी आक्रुति नां होतां नथी, बधाननी आक्रुति मां कनिक ने कनिक तफावत जरूर जोवा मले छे, खुदर ते कोतानी कारीगरी नू बिन्न बिन्न बनावी ने करियूं छे, एक जब बिवामां सवने ढालवानी वेख उतारी नथी, परन्तु दरेक मूर्ति ने जुदो जुदो घाट आपी तैयार करवामां आवि छे, आ बिन्नताना कार्ने एंतो न कही शकाय के आवा प्रकारना अंगो वाला आ प्रकारना होई छे, कारण के जे मनुष्यनी आकृतिनु उदाहरन आपवामां आवशे तेना जेवोल जब इजो मनुष्य आ विश्वमां मलवो मुश्केल छे, आम छतां केकलिक सामानियर उपरेखाओ बतावी शकाय छे के अमुप्रकारनी आकृती होई तो तेनु परिनाम अमुप मुद्रा, रहेनी करनी, वातचित करवानी तथा उठ्वा बेस्वानी रित वगेरे बाबतो उपर पन विचार करवो पडशे। जे रिते गंद सुंगी ने तमे थेली मां बंध राखेली ची जो जेविके मरचां, हिंग, कपूर, इलायची वगेरेने जोयावीना जानी श चको छो, ते प्रमाने शरेरना बहारना अंगो पर जे लक्षणों छवायेलां छे तेमने जोईने एपन जानी शकाये छे के आ मनुष्यना विचार, स्वभावने कार्य केवां प्रकार ना भशे। आ अंगे कोई पन प्रकार ना भ्रम्मां पड़वानों कोई प्रश्न न प्रम्मा थी, परंतु स्वभावना कार्य आक्रुती नुम निर्मान थाये छे। स्थूल शरीरनी पण एक जांकी छाया सतत साते साते फरती रहे छे, सुक्ष्म शरीरनी पण एक छाया होए छे, जे थोड़ी जन्वटबरी नजरती जोवाती लोकों नी आक्रुती पर सती जनाई छे। उदर्मा जे कंगी भरेलूं होए छे, ते बहारना लक्षणों द्वारा प्रगट थया विना रहे तूं नथी। डूंगली पेतनी अंदर पहोंची जाय, तो पन तेनी गंध मुकमांती आवती रहे छे। आ प्रमाने आंतरिक विचार्वने व्यभारनी छाया चहेरा पर जनाई आवे छे। आ कारंथी ज सामान्य रिते सारानर्सानी ओलखांड सहज रिते थाई शके छे। छेतरावानों के ब्रह्मां पडवानों ववसर्तो जवल्ले जा आवे छे। मनुष्यनूं कार्य सामान्य रिते तेना विचारोंना परिनाम स्वरूप ह आ विचार आंतरिक विश्वासना परिनामे होई छे। बीजा शब्दो मां कहिए तो आंतरिक भावनाओनी प्रेर्ना थी जविचार अने कार्यों नी उत्पत्ति थाई छे। जेनूं हुरुदय जेवुम हशे तेवा जविचार तेक बेशे अने तेवां जकार्यों मां प त्वोथी बनेलो छे। चोक्खा पानिमां वधारे साफ पड़ चायों देखाये छे। एवी रिते बिजां अंगोनी सर्खाम निमां चहेरा पर आंतरिक भावनाओनूं रेखांकन वधारे स्पष्ट ताथी थाई छे। आ विचार अने विश्वास ज्यां सुधी त्यां सुधी जुधी वाद छे। परंतु ज्यारे मनोगत भावनाओं मजबूत थाई जाई छे। त्यारे तेमने प्रगट करना रांग चीहन छे चहेरा उपर उपसी आवे छे। तमें जोयूं हशे के कोई व्यक्ति चिन्ता, शोक, कलेश अथ्वा वेदनाना विचारो ती घेरायेली हशे तो तेना चहेरानी पेशियो हमुक स्थितिमां होये छे। परंतु ज्यारे ते आनन्ती प्रफूलित होये छे त्यारे तेना होठ, आंखना पलकारा, गाल, कानपट्टी तथा मस्तक नी चांबिमां बीजी रितना फेरफारों नी रेखाओ अंकित थाई आ प्रमाने अन्य प्रकारना विचारोंने लईने आक्रूती उपर जे असर पड़े छे तेने लिदे कोई खास प्रकारनां चीहन, डाग, प्रेखा वगेरे उपसी आवे छे। जेम जेम ये सारानरसा विचा बे मजबुत अने जुना थता जाई छे, तेम तेम ये चीन नो पंस पष्टवने उंडां थतां जाई छे, दार्षनी खैरिस्टोटलना समय ना विद्वानोंनो येवो मत हतो के पशुओना चहेरा साथे मनुष्यना चहेरानी सर्खामनी करवाती तेना स्वभावनों परिचय करी शकाई छे, जेम आनस्मिर मुखार्विन जे जानवर सा सथे मलतुम आवे तेनो स्वभापन तेना जेवो जहोए, जेम के घेटा जेवो चहेरो मुर्ख होवानो भाव प्रगट करे छे, आ रिते शियालनी चालाकी, बागनी बहादूरी, वरुनी क्रूरता, चित्तानी चपलता, बुन्धनी मलींता, कुत्रानी खुशामत, भेंस आलस, गदेडानी मुर्खता प्रगट खाई छे, हाल मांग पन उपर मुजबनी सर्खामनी बंद बेसे छे, परन्तु हवे तो आ विद्यामां घणी प्रगटी थाई छे, तथा घणिकरी वातों नी खबर पड़ी जाई छे, नी संदेह चहेरो मनुष्यनी आंतरिक स्थित तिने दरपणनी जेम बतावी दे छे, आवश्यकता ए वातनी छे के तेने जोवाहने समझवानी योगिय जयोती आंखो मांग होए, आ पुस्तिका मांग चहेरो, गाल, ब्रुकुटी, मस्तक, कान, नाक, दान, छाती, हाथक, हर्ची, मों तथा, आंखो संबंधी लखवा मा आवियूं छे, हस्तर एखा, पग, कमर वगेरे अंगो पर एक लाइदूं पुस्तक लखवा मांग आवशे, बजा बे मांग बेठेली कोई रूपुती नवेववनानी नजी कुभा रही जोता रहो के त्यांथी पसार्थता लोको कई दुरुष्टी थी तेने जोई रहया छे, स्त्री, पूरुष, बालक, रूप्त तथा बालिकानी नजर ते यूगती पर पड़शे, परंदु एकभी जानी सर्खामनी मांग ते मांग घणूं अंतर हशे, कोईनी दृष्टी मांग वासना, कोई मांग कामुक्ता, कोई मां स्ने, कोई मां भूप, कोई मां कोई मांग तिरसकार, कोई मांग वैरागय तथा कोई मांग घरुना भरेल भावना आपने जणाई आवशे आ बिन्नताओ बतावे छे के ये जोनाराओ पैकी कोण केवा स्वभावना छे वितेला जीवन मांग जेमने कोई यूगती साथे जेवो प्रसंग पढ़ियो हशे तेवी जा अनुगूती तेमना मांग जागरुत थाई हशे जे व्रुध्धाने पोतानी आटली उम्मर्नी आवी जब पुत्रीनो वियोग सहन करवो पढ़ियो हशे तेनी आंखो मांग आजानी यूगती प्रतेपन वाक्सले उगराई आवशे व्रुध्धानी आँख मांग आंसु जोईने अमुगहद सुधी तेना भुपकार अने भवीश्यकार ने जानी शकाई छे भुपकार मांग आव व्रुध्धाने आवी कोई वहाली पुत्री हशे वर्तमान मांग हवे तेने तेनो वियोग सहन करवो पढ़े छे आ तो एक प्रासंगी घटना थाई आ रिते कोई प्रसंग नो जोरदार प्रभाव पड़े तो तेना संस्कार उंडा उतरी जाये छे अने ते कोई सामान्य समय मांपण आंख वगेरे अंगोमां रहेला भाव तथा बिजान लक्षनों जोईने जानी शकाई छे आक्रूती विग्यान नो आज आधार छे एक आश्चर्य जनक वाते छे के मनुष्यना स्वभाव मुझग तेनां बधां अंगोमां लक्षनों प्रकट थतां होई छे दूष्ट व्यक्ति ओनां नेत्रों मांगती दूष्टता टपकती होई छे एक लूम जन नही तेमना दरेक अंग पर बारिक नजर नाखवाती जनाशे केते सववे एक प्रकारनी विशेश्टा धारन करेली हशे जे प्रत्यक्षर उक्ति तेमना दूर्डूनोंनी साक्षी आपी रही हशे आ प्रमाने सदाचारी लोकोवने सज्जनोंना चहेरा सज्जन तानी विशेश्टाती छवायेला होई छे काली, गोरी, सुन्दर, कदरूपी गमेतेवी व्यक्ति होई तेमनी कुटेवोने लिधे तेमनां सुन्दर अंगोपन बेडोल बनी जशे जेओ सुसंसकारी हशे तेओ वश्टावक्र अथवा सुकरातनी जेम गदरूपा केम न होए छटां तेमनां अंगोपोतानी बनावट मांग जेमनां तेम जणावा छटां प्रामानिकतानी साक्षी आपतां रहे छे आ रचना टेवोना कारंथी सुत्रे छे के बगडे छे एक सारी व्यक्ति ज्यारे कुमार्गे वडे छे त्यारे तेनां सज्जनता नां चीहनों घटे छे तेम ज़ जुदान जुदां अंगो मांग येवांग चीन नो पेदा थाई छे के जे मने जोईने दूर्जन ताने जानी शकाई छे हातनी रेखाओ उची वत्ती थती होई छे, जे मांग केकलिक नवी फुटे छे तो केकलिक लूप थाई छे आ परिवर्तन आचार ने विचार मां अंतर आवाथी थतुम होई छे आ रिते स्वभावने व्यवहारना कारने सुप्ष्म रूप्ती मन अने शरीर पर जे प्रभा पड़े छे तेना थी घणी जातनां विचित्र चीनो उत्पन थाई छे तथा अंगोना मालखामां विचित्र प्रकार नो फेरफार थाई जाई छे आध्यात्मिक व्यक्ति आ लक्षणोंने जोईने मनुष्यना अंतर करनी माहिती मेलवी ले छे स्थितीनी जानकारी होवाथी परिनामनी कल्पना सहज रिते जगरी शकाय छे जेमके कोई व्यक्ति विद्वान वक्ता हने सलगूनी होई तो अनायास जएवुं कही शकाय के जनता तेनो आध बे सतकार करशे आ रिते शारिरिक चीनो परती आंतरिक योग्यताओनी जानकारी मलवाती तेना भवीश्य पढ़नी पण धनी हद सुधी एवी कल्पना करी शकाय छे जे छेवटे साची ठरे आ रिते आकरुती जोईने कोई पण मनुष्यनूं चरित्र जानवानूं तथा तेनूं भवीश्य बतावानूं शक्य छे एवाद त्यानमां राक्वानी छे के आकरुती विज्यान भाग्य वादनूं कोई पण रिते समर्थक नथी गून कर्महने स्वभाव मां जे विन्नता जनाई छे ते प्रमाने चहेराना रंगधन पन बदलाई जाई छे आकरुती विज्यानना जानकार एक समय एक व्यक्तिनां जे लक्षनों बतावे छे ते व्यक्तिनों स्वभाव जो बदलाई जाय तो तेना लक्षनों मां पन फेरफार जनाय आवशे। एक हरूंग छे के तेनों धांचों बदलाशे नहीं। धांचानों पूर्वजन्मना संचित संस्कारों साथे संबंध होई छे। सुन्दर सुड ओल अंगो धरावती व्यक्ति पूर्वजन्मांग स्वुपकर्मकर्नार तथा धरुपी अने बेडोल अंगो वाली व्यक्ति पूर्वजन्मांग अशुपकर्मकर्नारी रही हशे। ते मुझव ए संस्कारों नी प्रेर्नाती आ जन्म मांग सुंदर्ता के कुरूपता प्राप्त थाई छे ए मान्यता बराबर छे. आ जन्म जात मालकूं तथा रुकरंग मांग फेरफार थाई शकतों न थी, जेने जोईने जन्म जन्मांतरों ना कोईक स्वभावने संस्कारों नो परिचै मली रहे छे परंतु एवुम नथी के आ जन्म मांगे संस्कारों मां परिवर्तन ना करी शकाई परमात्माई मनुष्यने पूर्ण स्वतंत्र बनावीने मोकलियों छे ते स्वेक्षा पूर्वक पूराणा समग्र स्वभावने बदलीने नवा बिबामां भाली शके छे आक्रूती ग्यानविद्या एक वई ग्यानिक काईद्धती छे ते कदापी एवूं नथी कहेती के मनुष्य भाग्यनूं पुत्लूं छे विधाताए येने जेवो बनाव्यों छे एवा रहेवूं पडशे भाग्यवादने आ विद्या साथे जोडवी एक मोटी भूल करवा बराबर छे सोमासाना हवामानने जोई ने कोई हवामान शास्त्री टूंग समयमां भारे वर्षानी जाहेरा करी दे छे के मच्चरों नी वृद्धी ने जोई ने कोई दाप्तर मेलेरियानी चेतमनी आपे छे अत्वा साक्षिनान मिवेदन सामबडी ने कोई कायदा निशनात मुकदमों हारी जवानी वाद बतावे तो एवुंग न समच्वुंग जो ये के आ बधी वातो भागय मां लखेली हती जेने ए लोको ए गुप्त ग्यान द्वारा जानी लिदी हती वास्तव मां हवामान शास्त्री दाप्तर के कायदा निशनात महानु भावोए जे भविश्य वानीयो करी हती ते जेते समय नी स्थितिने नजर सामे राखी ने तेनां परिनामोंना ग्यानना आधारे करी हती जो तेमां कोई फेरफार करवा मां आवे तो परिनाम पन बदला शे मच्छरोंने जो मारी नांखवा मां आवे तो डॉक्टर नी चेतवनी साची ठर्शे नहीं आ जब आबत आकृती विग्यान संबंदी छे कोई पन व्यक्तिनूं भूग भविश्य हने वर्तमां तेना द्वारा कही शकाई छे भूगर्व विद्याना निश्नात जमीन तपासी तेमां थी निकलेला एक पत्थरना टुकडाना आधारे हने खैतिहासिक तत्यों शोधी काडे छे ए जरीते आकृती नी जीन्वटनूं निरिक्षन करिने मनुष्य जीवननी आगल पाचलनी धनी वातोपन कही शकाई छे परंतु त्यानमां राकूं जो ये के ए कथन चकासनी अने अनुभवनी बुद्धिगम्य वैग्यानी क्वीधी मुजब ज करवा मां आवे ए मां येवी कोई वात नथी के मनुष्य ने ब्रह्मा जीए माटीनू कुप्रूं बनावी ने धर्ती पर मोकलियो छे मनुष्य पोताने मर्जी मुजब भडवा माटे स्वतन्थर छे कोई वार आक्रूती विजनानना आधारे कहेवा मां आवेली अमुक वातो बंदबेस्ती नथी तेनां बे कारणों छे एक तोए छे के ते व्यक्ति एकोतानो स्वभाव बदली नाक्यो होए परन्तु शरीर परनांग चीहनों बदलावा मां कंगी कडचन उभी थई होए अत्वा नवांग चीहनों त्यां सूती प्रकट थयांग न होए बीजूं कारण इह होई शके के फड़ादेश कहेनार्थी लक्षणों नो अभ्यास करवा मां भूल थई गई होए आथी आ मुश्केलियोंने ध्यानमां राखीने ज्यारे नासी पास थवाई त्यारे हताश थवाने बदले तेनु कारण शोद्मूं जोईए अने एक संशोदकनी जेम वास्तविक्तानी खात्री करिने आ विज्णानी प्रगतिमां मदद रूप थभूं जोईए